हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Indian airforce Agniveer intake second 2024 वाले बैच के बारे में। इस बार दोस्तों एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है इस वाले बैच में, यानी कि उम्र सीमा, क्या आप इस बार अप्लाई कर पाएंगे या नहीं, तो ये जानना आपका बेहद ही ज़रूरी है दोस्तों। जो नेक्स्ट वैकेंसी आएंगी अग्निवीर की, तो भाई इसी को लेकर बातें करने वाले हैं, तो अंत तक इस वीडियो को देखिए, इंपॉर्टेंट वीडियो। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो भाई लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो पहली बार आए हो तो भाई चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं उम्र सीमा के बारे में। दो दोस्तों ध्यान दीजिए, यदि आप Indian air force X and Y group के लिए अप्लाई करने वाले हो तो नंबर एक दोस्तों आपकी एज कितना होना चाहिए, तो आपकी एज होना चाहिए दोस्तों साढ़े सत्रह से लेके इक्कीस साल के बीच, ठीक है। बेसिकली दोस्तों यदि आपकी एज इतनी होगी तो आप अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। कुल मिलाकर दोस्तों साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल के बीच आपकी एज होना चाहिए। इसी के बीच दोस्तों डीओबी क्राइटेरिया होना चाहिए। कमेंट करके बताइए कि आपकी एज कितनी है, ठीक है। साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल के बीच है तो आप एक्स एंड वाई ग्रुप यानी कि अग्निवीर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और हम आपको डीओबी क्राइटेरिया भी बताएंगे, तो प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करना। तो अब आ जाते हैं दोस्तों डीओबी क्राइटेरिया के बारे में। नंबर एक हम आपको बता दें, जो वैकेंसी आएंगी तकरीबन दोस्तों वो होने वाली हैं पैंतीस सौ के तकरीबन, ठीक है। साढ़े तीन हज़ार के तकरीबन दोस्तों एक्स और वाई ग्रुप की ये वैकेंसी आएंगी, जो कि दोस्तों अग्निवीर की योजना लागू हो गई है इनमें, तो इनका नाम बदलकर अग्निवीर वायु कर दिया गया है एक्स और वाई ग्रुप को हटाकर, ठीक है। ये तो आप जानते होंगे, चार साल की भर्ती होने वाली है। और एक्स को कह सकते हैं हम दोस्तों साइंस सब्जेक्ट और वाई कह सकते हैं दोस्तों अदर देन साइंस सब्जेक्ट, ठीक है, ये तो आप जानते हैं। तो आगे बात कर लेते हैं दोस्तों एज क्राइटेरिया के बारे में। ये तो आप जानते हैं कि साल में दो बार भर्ती आती है अग्निवीर की, एक्स और वाई ग्रुप की, ठीक है। और जो नए भर्ती आने वाली हैं वो आने वाले हैं इसी महीने में, ठीक है। दिसंबर के लास्ट वीक तक नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा आईएफए की तरफ से। तो भाई इस बार डेट ऑफ बर्थ क्या होगी तो हम आपको डीओ बता दें, समझा दें एक बार। तो दोस्तों इसमें छः महीने आप ऐड कर लीजिए, क्योंकि ये इंटेक सेकंड 2024 वाले बैच की डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। इसमें आप छः महीने ऐड कर दोगे तो इस बार डीओबी रहने वाली है सत्ताईस दिसंबर 2003 से लेके सत्ताईस दिसंबर 2003 से लेके वन सेकेंड सत्ताईस जून 2007 के बीच, ठीक है। तो जिन्हों का भी एज दोस्तों इस क्राइटेरिया के बीच है वो अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत उनको नहीं आने वाली है। तो जिन्हों का भी एज है भाई तैयारी में आप लग जाइए, ठीक है। इस बार जो इंडियन Airforce Agniveer का एग्ज़ाम होगा मार्च में होने वाला है, तो आपके पास टाइम है तैयारी करने के लिए, तो भाई लग जाओ आप तैयारी में। जिन्हों का भी एज इस क्राइटेरिया के बीच है तो आप कमेंट करके बताओ दोस्तों आपकी एज इस क्राइटेरिया के बीच है या नहीं। जिन्हों का भी उम्र सीमा इसके बीच होगा अप्लाई कर सकते हैं। तो हमने आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझा दिया, जिन्हों का भी एज सत्ताईस दिसंबर दो 2003 से लेके 27 दिसंबर 2003 से लेके दोस्तों 27 दिसंबर 2003 से पहले के नहीं होने चाहिए आप, ये बात ध्यान रखना। और 27 जून 2007 के बाद के नहीं होने चाहिए, उससे पहले के होने चाहिए, ठीक है। यदि इसी के बीच आपकी डीओबी होगी तो आप अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो दोस्तों डेट ऑफ बर्थ हमने आपको बता दिया है और बेसिकली दोस्तों आपकी एज साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल के बीच होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम आपको बता चुके हैं दोस्तों जो नेक्स्ट वैकेंसी आएंगी वो आने वाली हैं इसी महीने में, यानी कि दिसंबर में। तो इनमें कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं, और अप्लाई करने के लिए आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, टेन प्लस टू पास होने चाहिए, ठीक है, कंप्लीट होने चाहिए। अपने वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते। आपके इंग्लिश सब्जेक्ट में दोस्तों पचास परसेंट होना कंपलसरी है, अनिवार्य है, वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आपकी न्यू वैकेंसी बहुत ही जल्द आने वाली है। जब भी न्यू वैकेंसी आएंगी, नोटिफिकेशन जारी होगा तो सबसे पहले जान के आप तक पहुंचाएंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। और हाँ दोस्तों, हमने आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप बना दिया है, पल पल की अपडेट भारतीय वायुसेना की तरफ से कोई भी अपडेट आता है तो टेलीग्राम के जरिए हम आपको बताते हैं। तो आप टेलीग्राम पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो भाई एज को लेकर वीडियो बनाया था, हमने आपको बता दिया है, आप बारहवीं पास होने चाहिए, एलिजिबिलिटी हमने आपको बता दिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। और यदि आप एक्स ग्रुप के लिए आवेदन करते हो तो ट्वेल्थ पास होने चाहिए। और दोस्तों ट्वेल्थ क्लास में आपकी सब्जेक्ट होने चाहिए मैथ और फिजिक्स, ठीक है। और इंग्लिश सब्जेक्ट में दोस्तों पचास परसेंट होना चाहिए। एंड वाई ग्रुप में अप्लाई करते हो, अदर देन साइंस सब्जेक्ट में अप्लाई करते हो दोस्तों, केवल ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए, टेन प्लस टू पास होने चाहिए। और आपने बारहवीं किसी विषय से किया हो, एनी स्ट्रीम दोस्तों आपने किसी विषय से किया हो, आर्ट्स, कॉमर्स, बायोलॉजी या साइंस सब्जेक्ट से आप वाई ग्रुप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था, सभी जानकारी हमने आपको दे दी है। नई भर्ती को लेकर दोस्तों कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना और आप तैयारी करते रहिए, क्योंकि इस बार जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है मार्च में होने वाला है, ठीक है। तीन महीने हैं दोस्तों आपके पास पूरा नेट तैयारी करने के लिए, और यही मौका है कुछ कर दिखाने का, अभी नहीं तो कभी नहीं, बाद में हमसे मत कहना। दोस्तों इस बार भारतीय वायुसेना ज्वाइन करना, इंडियन एयरफोर्स में जाना, अग्निवीर बनना है, ठीक है। इनटेक सेकंड 2024 वाले बैच में दोस्तों सिलेक्शन लेना, जो आपने सपना देखा था नीली वर्दी का, वो कांधों पर होना चाहिए इस बार, ठीक है। मिशन 2024 पार करना है तो आप लग जाइए तैयारी में। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया, लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर नहीं हो पहली बार आई हो तो भाई चैनल सब्सक्राइब कर लेना। छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहिए, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।